अगर आपके बालों में रूसी है यानि की डेंडरफ हो गई है तो उसको भी जड़ से खतम कर देगा और साथी नईवा लोगाने में बहुती जादा हेल्प करेगा तो फ्रेंड्स इनुसका ऐसा है जो कि आपके बालों से रिलेटर्स सभी प्रॉब्लम्स को दूर कर देगा और देखते ही देखते उनको इतना लंबा घना और काला बना देगा कि आपको खुद यकीन नहीं होग और साथी आपके रूखिसुके वालों को सिल्की, साइनिंग और स्मूद बनाएगा इसके रजल बहुती चौकाने वाले हैं तो फ्रेंड्स इस नुसके की सबसे खास बात ये है कि ये केवल दो चीजों से मिला कर बना है आप इसे बड़ी आसानी से घर पर ही बना सकते हैं अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज जल्दी से हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें और दीगे वेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि जब भी कोई मैं नया वीडियो अपलोड करूँ उसको नोटिफिकेशन आपके पास आ जाए और आप हमारी वीडियो सबसे पहले देख पाएं तो चलिए फ्रेंड्स बिना दे रहे कि वे इस नुस्क्राइब को बनाना शुरू करते हैं इसको बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए होगी मैथी दाना यानिकी फैनुगरीट सीट्स आपको लेनी है तो फ्रेंड्स आनिकी मैथी की अंदर ऐसे बहुत सारे प्रोटीन और विटामिन्स होते हैं जिन से पतले और छोटे बाल जल्दी लंबे और घने हो जाते हैं और साथी यह गंजेपन की जो शिकायत होती है उसको भी दूर करते हैं और नाइवाल उगाने में हमारी हैल्प करते हैं मैथी जो है एक नेचुरल इंग्रिडेंस है जिसका कोई भी साइड एफेक्ट नहीं है यह आमारे बालो पर एक मैजिकी तरह वर्क करता है प्राने टाइम में भी लोग इसका बहुत यूज करते थे और इसका फायदा भी उठाते थे तो फ्रेंड सबसे पहले इस मैथी दानों क तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं इसका मैना चूरन जो है बना लिया है एक पावडर सा बना लिया है आप देख सकते यह वीडियो में अब इसको हम किसी हाली बावल में निकाल लेंगे तो फ्रेंड्स यहां पर मैं अभी दो चम्मच मेथी पाउडर यूज करूँगी आप अपने बालों के अकोडिंग आप इसकी मातरा को कम या ज्यादा कर सकते हैं तो फ्रेंड्स अब इसके बाद में हमें लेना है कर्ड यानि की दही दही के अंदर ऐसे विटामिन्स और मिलनस होते हैं जो कि हमारे बालों को सिल्की और साइनिंग बनाते हैं साथ ही उनको घने और मजबूत भी बनाते हैं इसका भी काफी प्राणे टाइम से यूज़ होता चला आ रहा है पहले के लोग दही यचाज से ही अपने सिर को वाश करते थे और इसी के ज़्यादातर यूज़ करते थे दही जो आपके बालों का जढ़ना बंद कर देता है और साथी नईवा लोगाने में हेल्प करता है और उनको लंबा घना और कारला भी बनाता है और साथ ही आपके बाल जो रूखे सूके हो जाते हैं उनको भी सिल्की और साइनिक बनाता है तो फ्रेंड्स यहां पर आपको तीन से चार चमस दही ले लेना है आप देख सकते हैं वीडियो में तो फ्रेंड्स अब इसके बाद में आपको मिलाना है कैस्टर ओइल यानिकी अरंड का तेल तेल यह तेल बहुत ही ज़्यादा गाड़ा होता है यह किसी भी शॉप पर आपको आसानी से मिल जाएगा कैस्टर ओइल भी हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदे प्रोग देता है आप देख सकते हैं वीडियो में यहां पर आपको एक चम्मच कैस्टर ओयल लेना है अब इन सबी चीजों को आपस में अच्छे से मिक्स कर लीजिए ताकि सारी चीजें आपस में अच्छे से मिल जाएं हमें इसका एक ठिक पेस बना लेना है ताकि हमारे बालों पर अच्छे से लग जाए अगर आपको इस थोड़ा सा गारा लगे तो आप इसमें थोड़ा सा डhi और एड़ कर सकते हैं आप देख सकते हैं यह मैं आप अच्छे से मिक्स कर लिया है अब मैं आपको बतातु हैं आपको एक इस तरीके से अपलाई करना है तो friends आपको अपने finger की help से अपनी scale पर यानि कि अपने बालों की जड़ों पर अच्छे से लगा लेना है इस तरीके से आपको अपने पूरे बालों पर अच्छे से लगा लेना है मैं यहाँ पर आपको लगा के दिखा रही हूँ आप देख सकते हैं वीडियो में तो friends आपको अपने बालों की length पर जो बचा हुआ कड़ है उसको भी यूज कर सकते हैं अपने बालों को conditioning करने के लिए जब यह अच्छे से लग जाए तो किसी polythine की सायता से या फिर shower cap से इसको cover कर लेना है तो friends इसको आपको नहाने से एक या दो घंटे पहले अपने बालों पर लगा लेना है आपको इसको एक से दो घंटे लगाने के बाद में किसी mild shampoo से इसे wash कर लेना है इसको week में दो बार use करना है friends believe me friends इसके कुछी week के स्तुमाल से आपको अपने बालों में खुदी रजर्ट देखने को मिल जाएगा तो आप देखेंगे कि पहले से आपके बाल बहतर हो जाएगे और आपके बाल बहुती जादा smooth silky signing और मजबूत देखेंगे और साथ ही आपके बालों को जो जहना वो भी बंद हो जाएगा ये नएवाल उगाने में भी बहुती जादा help करेगा और साथ ही आपके बालों को काला, लंबा और घना भी बनाएगा इस remedy को boys या girls कोई भी हो इस remedy को use कर सकते हैं काफी अच्छी और natural remedy है, जिसका कोई भी side effect नहीं है Believe me friends, आप इसका use करिए और मेरे साथ इसका feedback जरूर शेयर करें अगर आपको इस remedy के regarding अगर आपका कोई question है तो आप मुझसे comment करके पूछ सकते हैं तो मैं उसका reply जरूर करूँगी अब मैं मिलूँगी आप से अपने नेक्स वीडियो में एक ऐसी ही नई remedy के साथ तब तक के लिए बाइबाइटेक केर एव नाइस डे